हेलो फ्रेंड्स, मैं Priti Jain आपका स्वागत करती हूँ Krishna Creation में। देखिए, आज मैं आपको 30 size princess cut blouse की पेपर कटिंग बताऊंगी। बहुत सारी रिक्वेस्ट आई थी कि आप पेपर पर बताएं कि इसमें कितनी डार्ट ली जाती है, इसकी लेंथ कितनी ली जाती है, इसमें शोल्डर कितने लिए जाते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको इसमें मार्जिन के साथ पेपर कटिंग करना बताऊंगी, जिससे आप इसी तरह से पेपर को कट करें और उसे अपने कपड़े पर रखकर कपड़े को कट कर सकें। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको इसका मेज़रमेंट बताऊंगी। यहाँ पर जो 30 साइज़ का हम ब्लाउज़ बनाएंगे उसकी लेंथ हम लेते हैं 13 इंच। आप अपने हिसाब से अपनी लेंथ मेज़र कर सकती हैं। मैं 13 इंच का बनाऊंगी। चेस्ट यहाँ पर 30 है, वेस्ट राउंड इसका है 26 इंच, शोल्डर यहाँ पर 14 है, आर्म होल इसका मैंने लिया है 13 इंच। आप अपने आर्म होल को मेज़र कर लें और उसके बाद उसे नोट डाउन करें। फ्रंट नेक मैं यहाँ पर ले रही हूँ 6 इंच का और बैक नेक मैं ले रही हूँ 9 इंच का। और यहाँ पर मैं इसे डीप नेक के पैटर्न में ही बनाऊंगी, जिससे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो डीप नेक का ब्लाउज़ बनाने में। तो देखिए, सबसे पहले हमें लेंथ लेनी है, तो लेंथ 13 इंच है, उसमें हम 1 इंच प्लस करेंगे और 14 इंच लेंगे। तो देखिए, यहाँ पर मैंने ले ली लंबाई। अब हमें लेने हैं शोल्डर। ज़्यादातर लोगों को यही प्रॉब्लम होती है कि डीप नेक में शोल्डर कितने लेने चाहिए। तो देखिए, आपके शोल्डर हैं यहाँ पर 14, आप अपने शोल्डर मेज़र कर लें, उसका हाफ कर लें तो 14 का हाफ आएगा 7 इंच। 7 इंच में से मैं यहाँ पर 2 इंच माइनस करूँगी तो कितना आ जाएगा 5 इंच। तो हम यहाँ से 5 इंच पर निशान लगाएंगे। ये आपको डीप नेक में या तो 2 इंच माइनस करने हैं या 1.5 इंच माइनस करना है। जैसे हेल्दी होते हैं ना तो 1.5 इंच हम माइनस कर लेते हैं डीप नेक के लिए, तो आपके शोल्डर डाउन नहीं होंगे, कंधा बिल्कुल नहीं गिरेगा। तो यहाँ पर मैंने लिया है 5 इंच शोल्डर, क्योंकि ये कम नाप का ब्लाउज है तो मैंने यहाँ पर 2 इंच माइनस किए हैं। अब देखिए, यहाँ से मैं 5 इंच आर्म होल के लिए लाइन खींच लूँगी। जितने मैंने शोल्डर लिए हैं उतने ही मैंने आर्म होल लिया है। अब इसके बाद हमको निशान लगाना है चेस्ट का। तो चेस्ट यहाँ पर 30 है, उसका फोर्थ पार्ट होगा 7.5, तो ये हमने 7.5 पर निशान लगा लिया। इसके बाद आपको 1.5 इंच मार्जिन के लिए लेना है। अब यहाँ पर हम इसका सेंटर लेके एक निशान लगा लेंगे और इसे आप चाहें तो इस तरह से फ्रेंच कर्व रखकर इन दोनों पॉइंट्स को मिला दें, और या फिर आप अपने हाथ से भी सिंपल इसे ड्रॉ कर सकते हैं। अब आपको निशान लगाना है कमर का। तो कमर यहाँ पर है 26 इंच, वेस्ट राउंड जो है पूरा वो 26 इंच है, उसका फोर्थ पार्ट आपको लेना है, तो ये आ जाएगा 6.5।
अब यहाँ पर हम वन इंच की डाट लगाएँगे। बैक के पीस में हम हमेशा वन इंच की डाट लगाते हैं। उसके बाद 1.5 इंच यहाँ पर मैं ले लूँगी मार्जिन का। अब देखिए साइड के इन दोनों निशानों को हम मिला लेंगे। अब यहाँ पर बारी आती है नेक की और मैं आपको बता चुकी हूँ कि ये है कम नाप का थर्टी साइज़ का ब्लाउज़। तो यहाँ पर नेक मैं सिर्फ़ लूँगी टू इंच का और यहाँ शोल्डर कितने बचे हैं? थ्री इंच के। जब हम इसे रेडी करेंगे तो ये भी टू इंच के रेडी होंगे। अब यहाँ पर आपको बैक नेक लेना है तो आप कितना भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर आपको बताया है कि मैं बैक नेक ले रही हूँ नाइन इंच का। तो यहाँ से हम लेंगे टू पॉइंट फाइव और इस तरह से इसे आप तिरछा मिलाइए और इसमें जो शेप आपको लगानी हो वो आप लगा सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर आपको सिर्फ़ हल्के से शोल्डर डाउन करने हैं, लेकिन ये शोल्डर डाउन आपको यहाँ की साइड करने हैं, बिल्कुल दो पॉइंट के। ज़्यादातर हम जब कॉलर का नेक बनाते हैं या बोट नेक बनाते हैं तो हम आर्म होल की साइड शोल्डर डाउन करते हैं, लेकिन जब हम डीप नेक बनाते हैं तो हल्के से शोल्डर डाउन आप इस साइड अगर करेंगे तो आपके कंधे कभी नहीं गिरेंगे। अब यहाँ पर जो सेंटर की डाट होती है वो इस तरह लीजिए, ये 7.5 है, इसका हम सेंटर ले लेंगे और यहाँ पर एक इंच की आपको डाट लगानी है। इसकी लंबाई मैं लूँगी फाइव इंच। इस तरह से ये बैक का पीस कंप्लीट हो गया है। मैं पहले इसकी कटिंग कर लूँगी, उसके बाद हम इसी पीस को रखकर फ्रंट पीस कट करेंगे। देखिए, मैंने यहाँ पर बैक का पीस कट कर लिया है। अब आपको इसी पीस को रखकर इसे यहाँ पर ड्रॉ करना है। तो देखिए, मैंने ये सेम बैक का पीस यहाँ पर ड्रॉ कर लिया है। अब आपको इसमें कुछ चेंजेस करने हैं फ्रंट के पीस के हिसाब से। तो सबसे पहले तो हम नेक लेंगे। तो नेक यहाँ पर फ्रंट का मैं ले रही हूँ सिक्स इंच पर। अब यहाँ से आप इसे ब्रॉड करना चाहते हो तो इसे चौड़ा भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ से 2.5 इंच ले लिया है तो इस तरह से ये नेक हो गया। अब आर्म होल पर भी हमें फ्रंट की शेप लगानी रहती है तो यहाँ से हल्की सी हम फ्रंट की शेप लगाएँगे इस तरह से। अब देखिए, जो princess cut होता है ना, उसमें यहाँ से एक कट जाता है तो उसके लिए यहाँ पर हम एक इंच बढ़ा लेते हैं। ये एक इंच बढ़ा लिया। अब देखिए, अब हम इसकी कमर देखेंगे तो कमर थी ट्वेंटी सिक्स इंच की, है ना? और चेस्ट था थर्टी इंच का तो दोनों में डिफरेंस कितना हुआ? फोर इंच का। तो यहाँ पर जो डाट आएगी वो एक पीस में आएगी दो इंच की, तो दोनों साइड के पीस में हमारी दो दो इंच की डाट कवर हो जाएँगी। तो जितना चेस्ट और वेस्ट में जो सीना है और यहाँ पर आपकी कमर है उसमें जितना डिफरेंस होता है उतनी ही डाट हम यहाँ पर लेते हैं। कई लोग ये क्वेश्चन करते हैं कि थर्टी साइज़ में कितनी डाट लेनी है, या वो एक इंच की डाट ले लेते हैं। एक इंच की डाट आप लेंगे तो उसमें पफ बन ही नहीं सकता है। तो उसके लिए आपको ये देखना है कि आपकी कमर और आपके सीने में कितना डिफरेंस है। तो यहाँ पर दो इंच का डिफरेंस है तो मैं दो इंच की डाट लूँगी।
अब देखिए यहाँ पर हम कमर का पूरा निशान एक बार में लगा लेंगे किस तरह से। सबसे पहले तो 7.5 यानी साढ़े सात इंच आपकी कमर का चौथा भाग हो गया। उसके बाद हमको दो इंच की डाट लगानी है। उसके बाद हमको जब हम डाट को सिलेंगे, कपड़ा कट होगा ना दो इंच, तो उसको सिलेंगे तो एक इंच सिलाई में भी जाएगा। तो यहाँ से ये एक इंच मैंने सिलाई का भी ले लिया। अब उसके बाद 1.5 इंच हमने मार्जिन रखा हुआ है, तो ये 1.5 इंच यहाँ पर आ गया। यानी आपकी जो कमर है वो कमर का निशान आपका यहाँ तक आएगा। अब जो princess cut ब्लाउज होता है उसमें हम यहाँ पर कट लगाते हैं ना, तो ये इस तरह से सुकुड़ जाता है, तो ये ऊंचा हो जाता है। इसलिए हमेशा जो फ्रंट का पीस होता है उसमें एक इंच लंबाई आपको बढ़ानी रहती है। अब ये हमारा कमर का निशान हो गया, तो इसको यहाँ से मैं मिला लेती हूँ, यानी फ्रंट का पीस बैक के पीस से इतना बड़ा बनेगा। अब आपको यहाँ पर princess cut का निशान लगाना है, तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे बस्ट पॉइंट। बस्ट पॉइंट कैसे निकालते हैं, जितना आपका चेस्ट होता है उसका आपको फोर्थ पार्ट लेना है और उसमें प्लस वन करना है। तो ये है थर्टी साइज, उसका फोर्थ पार्ट हो जाएगा सेवन पॉइंट फाइव, उसमें एक इंच हम लेंगे तो हो जाएगा एट पॉइंट फाइव, और यहाँ से हाफ इंच हम सिलाई का लेंगे। तो इस तरह से जब मैं इंची टेप रखूँगी तो ये आ जाएगा नाइन इंच, और फ्रंट की साइड से आपको इसे थ्री इंच लेना है। लेकिन चूंकि ये बना रही हूँ मैं फ्रंट ओपन ब्लाउज, तो इतना आपका आई हुक की पट्टी के लिए एक सेंटीमीटर कपड़ा यहाँ से जाएगा, इसलिए मैं इसका बस्ट पॉइंट लूँगी यहाँ पर। अब देखिए इसे आपको सीधा नीचे नहीं मिलाना है, इसे हम हल्का सा, जैसे यहाँ से ये सीधा यहाँ जाएगा ना, लेकिन इसे हम हल्का सा इस तरह से तिरछा लेते हैं। अब यहाँ से हमने कितना इंच कपड़ा काटना है, टू इंच का, तो ये टू इंच मैंने यहाँ रखा, तो हम ये दो इंच की डाट लेंगे ना, इसे इस तरह मैंने मिला दिया, ये हो गई डाट। अब इसको आपको यहाँ पर टच करना है, आप इसे इस तरह भी मिला सकते हैं और आप चाहें तो फ्रेंच कर्व से भी आप इसे इस तरह मिला सकते हैं। अब यहाँ पर जो ये नोक निकली है ना, इसे भी हम गोलाई में ले लेंगे। तो यहाँ पर जो princess cut का निशान है ना, वो इस तरह जाएगा और यहाँ से ये सीधा आ जाएगा ये, और ये इसका बस्ट पॉइंट है। अब देखिए अब क्या होगा, हमने इसमें एक इंच लंबाई बढ़ाई है, तो यहाँ पर जब हम फिटिंग लगाएंगे तो ये पीस इतना ऊंचा हो जाएगा ना, इसलिए इसे आपको वापस इस निशान से यहाँ पर मिला देना है। ये मैंने मिला दिया, ये फिटिंग का निशान है ना, डेढ़ इंच कपड़ा यहाँ पर एक्स्ट्रा है। अब यहाँ से यहाँ पर मिलाना हो तो आप यहाँ मिला सकते हैं, मैं इसके सेंटर में यहाँ पर मिलाती हूँ, मतलब फ्रंट की साइड से मैं सिर्फ हाफ इंच लेती हूँ और पीछे की साइड से पूरा बराबर कर देती हूँ, जिससे फिटिंग एक जैसी आए। अब ये ड्रॉ हो चुका है फ्रंट का पीस। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पर दो इंच की मैंने डाट ली है और बस्ट पॉइंट लिया है नाइन इंच पर।
और ये पूरा इस तरह से सीधा जाएगा। अब मैं आपको इसकी कटिंग करके बताती हूँ। तो इस तरह से ये पैटर्न कट हो चुका है। अब देखिए यहाँ पर ये जो है ना, इसका ये मार्जिन है। तो देखिए ये इसका मार्जिन है और जब हम इन दोनों की फिटिंग लगाएंगे ना यहाँ से, तो ये बिल्कुल बराबर का आ जाएगा। तो देखिए इस तरह से 30 size princess cut blouse की पेपर कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो इस तरह से ये वीडियो कंप्लीट हुआ है और इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।